नवश्कार मैं हूँ सुक्रत इरोय, चैटर जी और बोल्स काई में आप सभी का स्वगत है आपकी द्वारा खाय गया फूर कॉम्बिनेशन आपके पाचन तंतर पर किसी न किसी तरह असर जरूर डालता है आज के वक्त में हम फूर्ट को लेकर कोई न कोई एक्सपेरिमेंट्स करते ही रहते हैं जिसके कारण वो हमारे पाचन तंतर पर बुरा असर डालता है जिससे आप कई बीमारियों के शकार हो जाते हैं खराफ फूड कॉंबिनेशन आपको अपज गैस जैसी कई परिशानिया दे सकता है इसी तरह नीमू के साथ भी कई चीजों का सेवन करना मना है इससे सेहत पर बुरा असर पड़ता है आयरुवेद के मुताबिक आईए जानते हैं वो चीजें क्या हैं नीमू के साथ पपीते का सेवन कभी नहीं करना चाहिए इससे आपका हिमोग लोबिन इम्बालन्स हो सकता है इसके साथी एनिम्या के शिकार भी हो सकते हैं वही दही के साथ नीमू का सेवन करना भी वर्जित है डेरी प्रोडक्ट्स को हट टेफलो में बेलाने से पाचन तंतर पर बुरा असर पड़ता है साथ ही आपको सरदी जुखाम, साइनस या अलर्जी का भी सामना करना पड़ सकता है आमतार पर सलाद में नीमबू का जादा अस्तमाल करते हैं आरवेद के मताबिक टमाटर पर जादा मातरा में नीमबू का इस्तमाल ना करें इससे शरीर के पाचन तंतर पर बुरा असर पड़ता है वही ये तो आप जानते ही होंगे कि दूद और नीमबू को एक साथ नहीं खाना चाहिए इससे बदहजमी हो सकती है इसले दूद पीने के करीब एक घंटे पहले या बाद में नीमबू खाएं उमीद करती हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें